सो हेलो दोस्तों आज आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर आपके वार्टसप एप में आटो सिस्टम तरीके से डाउनलोड हो जाता है यानि आटोमेटिक डाउनलोड हो जाता है तो इस सिस्टम को किस परकार से बंद करेंगे दोस्तों बंद क्यों करेंगे क्यो लिड़ेंग करेंगे तो आई वीडियो को शूरू करते हैं दोस्तो मेरा नाम है विकास आप देख दिक ऐस टीप्स हमसे पहले अपने वार्टसप एप को ओपन करना बाद काय। औौपन आपको यहां ऊपर दिख रहा होगा यहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको simply setting पर क्लिक करना है setting के icon पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहां नीचे storage and data का option दिया गया है यहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमको यहां पर media auto download में जाना पड़ेगा यहां पर तीन ओप्षन दिये गए हैं वेन यूजिंग मोबाइल डाटा वेन कनेक्टेड ओन वाइफाई वेन रोमिंग तो दोस्तों हमको यहां सिंपली क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे हमारा अगर हम चाहते कि मोबाइल डाटा चालू होने के बाद सिफ फ दोस्तों डिसेबल कर देना है अगर हम चाहते हैं मोगाइल डाटा चालू होने के बाद कुछ भी डाउनलोड ना हो तो सभी को हमको डिसेबल कर देना है तो और यहां पर ओके कर देना है तो दोस्तों नो मीडिया दिखाई दे रहा होगा कुछ यहां पर इसको भी इसी परका कर देना है डिसेबल करने के बाद ओके कर देना है दोस्तों अब हमारा किसी भी परकार से आटोमेटिक डाउनलोड नहीं होगा तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सस्क्राइब करना ना भूलना और साथ में सेयर करना